चलिए आज जो है हम लोग अपना एक न्यू चैप्टर पढ़ने वाले हैं, यानी चैप्टर नंबर फोर, नाम है सिंपल इक्वेशन, है ना। तो किसी भी चैप्टर की शुरुआत जो होती है ना, वो इसको इन, उसकी जो होती है वो इंट्रोडक्शन पार्ट से होती है। यानी सबसे पहले हम लोग के स्टूडेंट ये जानना होता है कि आखिर ये चैप्टर जो है हमसे कहना क्या चाह रहा है, यानी कि सिंपल इक्वेशन होता क्या है। उसके बाद फिर हम लोग इसमें ये पढ़ते हैं कि सिंपल इक्वेशन के क्या कोई टाइप्स होते हैं, उस सिंपल इक्वेशन में कौन-कौन से जो क्वेश्चंस आते हैं, कौन से फॉर्मूलेज होते हैं, क्या कहीं पर कोई स्टेटमेंट चीजें होती हैं, सारी चीजें जो है इसमें हमें जानना है। तो सबसे पहले तो हम ये जानेंगे कि what is simple equation, simple equation होता क्या है। कल को अगर किसी ने हमसे पूछ लिया तो फिर हम बता नहीं पाएंगे, तो इसलिए सबसे पहले हमें जानना है कि सिंपल इक्वेशन क्या होता है। तो अगर इसे हम पढ़े और समझे तो आता है कि what is meaning of variable क्या है। तो वेरिएबल क्या होता है कि variable is a type of mathematical context in which one single alphabet will be used and this variable cannot be, sorry, this variable can be change easily. यानी कहने का मतलब मेरे प्यारे स्टूडेंट कि वेरिएबल एक मैथ का वो टर्म होता है जिसके अंदर या जिसके साथ हमें अंग्रेजी का कोई भी वर्ड या इंग्लिश के कोई भी वर्ड आपको उसके साथ कॉम्बिनेशन में देखने को मिलते हैं। जैसे कि अगर मैंने यहां पर लिखा एक नंबर फाइव, तो ये फाइव वेरिएबल तब तक नहीं इसे कह सकते मेरे प्यारे विद्यार्थियों जब तक इसके साथ कोई एक सिंगल अल्फाबेट ना यूज किया जाए, चाहे वो वाई एक्स हो, चाहे वो वाई हो, चाहे जेड हो, ए हो, पी हो, क्यू हो, यानी ए से लेकर के जेड तक कोई भी अल्फाबेट यूज कर सकते हैं, बट याद रखना है सिर्फ सिंगल अल्फाबेट। यानी कि इट मींस मैं कह सकता हूं कि five x is a variable, five x is a variable. And after that हमें इसमें एक और चीज जानना है कि वेरिएबल वो होता है जिसे इजीली हम लोग क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। We can change variable easily, यानी कि हम वेरिएबल को बहुत इजी वे में, बहुत आसानी से बदल सकते हैं। अब ये कैसे चेंज होगा, इसको जब हम इक्वेशन बनाएंगे तो वहां पर सीखेंगे। फिलहाल अभी इतना जानिए कि वेरिएबल क्या होता है। तो क्या पता चला वेरिएबल एक मैथमेटिक्स का वो टर्म होता है जिसके अंदर हमें जो है नंबर के साथ एक एल्फ-, सिंगल अल्फाबेट कॉम्बिनेशन में देखने को मिलता है, तो उसे हम लोग कह सकते हैं कि ये क्या है, एक वेरिएबल है। एंड उसके बाद आता है व्हाट इज कांस्टेंट। तो हम कह सकते हैं कि constant is a single number which can not be change, यानी कांस्टेंट एक सिंगल नंबर होता है जो कभी भी चेंज नहीं होता और वो हमें सिंपल इक्वेशन में देखने को मिलता है। यानी फॉर एग्जांपल अगर मैं यहां पर लिख रहा हूं थ्री, अगर मैं लिख देता हूं माइनस थ्री, अगर मैं लिख देता हूं फाइव बाय टू, अगर मैं लिख देता हूं रूट टू, तो ये सभी के सभी क्या कहलाएंगे, कांस्टेंट कहलाएंगे। क्यों कहलाएंगे? क्योंकि ये सिंगल नंबर है और इक्वेशन में इन्हें कभी भी चेंज किया जा सकता है। यानी इक्वेशन में थ्री जो होता है इक्वेशन में कभी भी नहीं, इक्वेशन में इसे जो होता है कभी भी चेंज नहीं कर सकते, है ना। यानी कि हम कह सकते हैं कि three minus three, five by two और रूट टू, ये सभी के सभी क्या होते हैं, कांस्टेंट होते हैं, है ना। तो क्या पता चला अगर कल को बोल दिया जाए कि what is the difference between variable and constant, तो फिर हम क्या बोलेंगे, तो कह सकते हैं कि variable can be change, variable को चेंज किया जा सकता है, but constant can not be change. Constant जो होता है वो चेंज नहीं होता। क्या होता है, कांस्टेंट कभी भी चेंज नहीं होता है, ठीक है ना। कांस्टेंट कभी भी चेंज नहीं होता। ये वेरिएबल के लिए है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, एंड ये जो है मेरा किसके लिए है, कांस्टेंट के लिए। यानी मैं कह सकता हूं यहां पर कि वेरिएबल जो होता है वो चेंज हो सकता है, बट कांस्टेंट कभी भी चेंज नहीं होता। अब दिमाग में आता है कैसे, तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स यहां देख सकते हैं कि फाइव के साथ एक्स था तो फाइव के साथ मैंने वाई लिख दिया, या फिर फाइव के साथ ए लिख दिया, या फाइव के साथ मैंने सी लिख दिया। तो मैं क्या देख रहा हूं कि हर टाइम जो है चेंज हो सकता है, इसीलिए वेरिएबल जो होता है वो चेंज हो सकता है, बट कांस्टेंट कभी भी चेंज नहीं होता। अगर थ्री है प्लस का तो मैं हर जगह पर इसे प्लस का थ्री ही लिखूंगा, अगर माइनस है तो हर जगह पर वो माइनस का थ्री ही लिखा जाएगा। It means constant can not be change, constant change नहीं होता। तो ये हुआ मेरा वेरिएबल एंड कांस्टेंट का डेफिनेशन। अब समझ, अब आता है आगे कि व्हाट इज एक्सप्रेशन, है ना, व्हाट इज एक्सप्रेशन। तो एक्सप्रेशन कह सकते हैं यूं हम लोग कि एक्सप्रेशन एक ऐसा ऑपरेशन है, कह सकते हैं कि एक्सप्रेशन एक ऐसा ऑपरेशन है जिसके कारण हम वेरिएबल एंड कांस्टेंट के बीच में क्या करते हैं, उसका ऑपरेट करते हैं। जैसे कि हम जानते हैं कि मैथ में अगर ऑपरेट करना हो, यानी कि किसी भी नंबर को अगर चलाना हो, ऑपरेट मतलब क्या होता है, जैसे कि अगर हम डिवाइस का नाम ले तो डिवाइस को चलाना क्या होता है, ऑपरेट करना होता है, है ना। तो वैसे ही क्या होता है कि मैथ में ऑपरेट का नाम जो होता है वो क्या होता है, एक्सप्रेशन होता है। यानी मेरे पास एक वेरिएबल भी है, मेरे पास एक कांस्टेंट भी है, इस वेरिएबल और कांस्टेंट पर अगर मुझे ऑपरेट करना हो तो उसके लिए जो होता है वर्ड यूज होता है, नाम होता है एक्सप्रेशन। और आप लोगों ने छोटी क्लासेस में या फिर कंप्यूटर में पढ़ा होगा अर्थमेटिकल एक्सप्रेशन, यानी कि अर्थमेटिक के कौन-कौन से ऑपरेटर होते हैं। तो क्या आपने नहीं पढ़ा ऑपरेटर में? पहला आता है प्लस, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, एडिशन, यानी कि हम एक कांस्टेंट और वेरिएबल के बीच में एडिशन कर सकते हैं। दूसरा आता है माइनस, यानी कि सबट्रैक्ट, यानी हम वेरिएबल और कांस्टेंट के बीच में सबट्रैक्ट भी कर सकते हैं। तीसरा आता है मेरे पास डिवाइड, यानी कांस्टेंट और वेरिएबल के बीच में डिवाइड भी कर सकते हैं। एंड आखिरी में आता है मेरा मल्टीप्लाई, यानी हम कांस्टेंट और वेरिएबल के बीच में मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, है ना, मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। तो क्या समझ में आया कि जब किसी भी दो नंबर्स को, या कह सकते हैं किसी भी दो मैथमेटिकल टर्म्स को आपस में कंबाइन करना हो with the help of these operator, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एक्सप्रेशन, है ना। अगर मैंने इस, देखिएगा एग्जांपल के तौर पर अगर हम ले इसको, अच्छे से समझते हैं ना। अगर मैंने क्या बोल दिया कि मैंने एक वेरिएबल लिया 5x, एक कांस्टेंट ले लिया 6, तो ये 5x और 6 का जो है यहां पर कोई वैल्यू नहीं रहेगा जब तक इसके बीच में कोई हम एक्सप्रेशन या कोई एक ऑपरेटर यूज ना करें। जैसे कि अगर मैंने प्लस लिख दिया तो मैं कह सकता हूं कि ये दोनों जो है नंबर्स के बीच में क्या हो रहा है, कॉम्बिनेशन हो रहा है, यानी प्लस हो रहा है। अगर माइनस लिख दिया तो डिफरेंस हो रहा है, मल्टीप्लाई लिख दिया मतलब ऑफ, और डिवाइड लिख दिया मतलब कि बाय। तो आप बात समझ गए ना कि वेरिएबल क्या हुआ, कांस्टेंट क्या हुआ और एक्सप्रेशन क्या हुआ। और ये तीनों के तीनों जब आपस में कंबाइन होते हैं ना मेरे प्यारे स्टूडेंट, तब जाकर के हमारा क्या तैयार होता है, सिंपल इक्वेशन। यानी मैं कह सकता हूं एग्जाम्पल में equation in which combination of variable, constant and with expression is known as simple equation, जो डेफिनेशन के इंट्रोडक्शन में था यहां पर। यानी कह सकता हूं कि एक वेरिएबल है 5x, साथ में है कांस्टेंट 4, और इन दोनों के बीच में एक एक्सप्रेशन है प्लस, और यहां हमारा था इक्वल साइन है, इक्वल टू 8 है। This is the best example of simple equation. ये सिंपल इक्वेशन का बहुत ही बेहतरीन कह सकते हैं एग्जाम्पल है। यानी कि जहां कहीं पर भी हमें वेरिएबल, कांस्टेंट और इक्वल टू नजर आए तो हम कह सकते हैं कि वो क्या है, एक सिंपल इक्वेशन है। क्वेश्चन में आया कि व्हाट इज वेरिएबल, तो कह देंगे ऐसा मैथमेटिकल टर्म जिसमें एक सिंगल अल्फाबेट का एक नंबर के साथ कॉम्बिनेशन होता है, मल्टीप्लाई होता है, उसे हम लोग वेरिएबल कहते हैं। अगर पूछा जाए कि व्हाट इज कांस्टेंट, तो कांस्टेंट कह सकते हैं constant is a single number which can not be change, यानी कांस्टेंट एक सिंगल नंबर होता है जो कभी भी चेंज नहीं होता, लेकिन वेरिएबल चेंज हो सकता है। अगर आता है व्हाट इज एक्सप्रेशन, तो कह सकते हैं expression is a mathematical operation which help to combine variable and constant, and there are four type of mathematical operator operations. क्या क्या है, तो डिवीजन है, क्या क्या है, सब्ट्रैक्शन है, क्या क्या है, मल्टीप्लाई है, एंड क्या है, एडिशन है ना। तो फोर टाइप के हम लोग अर्थमेटिकल ऑपरेशंस देखते हैं और उन्हीं मैथमेटिकल ऑपरेशन को इस्तेमाल करके, यूज करके हम किसी भी इक्वेशन के वैल्यू को फाइंड कर सकते हैं। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जब आप सिंपल सिंपल इक्वेशन के क्वेश्चंस बनाइएगा ना, तो वहां पर आपको देखने को मिलेगा कि कैसे जो होता है, कैसे होता है कि हम इस मैथमेटिकल ऑपरेटर का यूज करके किसी भी सिंपल इक्वेशंस के वैल्यू को फाइंड करते हैं। और उनके अंदर में हम देख सकते हैं कि ये मेरा क्या है, एग्जाम्पल है five x plus four equal to eight, and this is the best example of simple equation, जहां पर वेरिएबल भी यूज हो रहा है, कांस्टेंट भी यूज हो रहा है, मैथमेटिकल ऑपरेटर भी यूज हो रहा है, इक्वल टू भी यूज हो रहा है। And with the help of all this we have to find value of x, यानी इन सब का यूज करके हम वैल्यू ऑफ एक्स को फाइंड कर सकते हैं। तो ये मेरा है इंट्रोडक्शन किसका, सिंपल इक्वेशन का। अब जो है ना, कुछ हम लोग एग्जाम्पल्स बनाएंगे, कुछ क्वेश्चंस बनाएंगे, जिन क्वेश्चंस के द्वारा हम लोग और सिंपल इक्वेशन को बहुत बेहतर तरीके से सीखेंगे, है ना। तो चलिए।